आपने अपनी पार्टी की आजाद है और आजाद रहेगी और आजाद होगी और क्या होगी क्या उठाएंगे अब आप किसन देख रहा हु निकलते हैं तो कभी कोई है डाइप लोगों नाय है जिंदर शेखर या बहुचन दोनुए एक होंगे और धरती और आसमान से कैसे चुणोगे अप जैसे दरती और आसमान में से कैसे चुनोगे रहने लिए दोनों मेरे लिए बराबर हैं वह भी मेरे लिए बराबर वह मेरे लिए आसमान वह लिए आसमान है रहेंगे हमारी सीनले अर्थी सीनले रहेंगे बेंजिये वह भी मार्मी बेंगे कौन बनेगे बनेंगे क्यूं नहीं वह देख लिए खुद बतागा आप तो कर रहें मुक्यमंतरी की बात एक दिन वह आएगा कि पड़दान मंतरी देश का चंधर सेकर आजात होगा में जा बोला हूँ चंदर सेगा राजात देश का पर्दान मंत्री है आने वाला मुखी मंत्री की बाद ना करो आप वह जिन्दावार आकास आनन भाई चंदर सेगर्जी है उनको भी साथ लेकर चलेंगे यह पूर्डिकल सवाल करना गरुब से बताई बूठिवा कैने नहीं रहीं हैं यह कै लिए या राजने पी यह चीघनी करना तुर रही जा आप जो बारे में क्या का हमारी बड़ी है हम उने अपना वो मांते हैं उनको भी संवान दिया यागा अगर चंदर सेकर जी मुख्य परदान मंतरी बनेंगे तो माय होती को दूबार मुख्य मंतरी बना करेंगे आप चंदर सेकर आजा जाए जी वो दा में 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 क्यों नहीं बन सकती है मुस्लिम समाज को बहुजन सपोट है बहंजी भी हमारी है चंद सेकर भी हमारा है चंदर सेकर जी युवा लड़के बेंजी ने उनको आराम करना है जाते हैं कि एक बार युबा को मौका दिया जाए जाए क्योंकि बेंजी को तम नहीं जिए चंद सेकर ने हमारे पीच रहे काम किया है मेरा नाम नाम नईम्रसा मा आजा समाज पार्टी से मंडल पादेक्ष बरेली से हूं तब तो आप चंद सेकर जी की तारीफ करेंगे भाई सवाल इस बात का है कि हम चंद सेकर भाई की तारीफ नहीं करते हैं हम चंद सेकर भाई की संगरसों की तारीफ करते हैं जो हमें आखों से दिखता है अगर हमारी उम्मीदों के साथ ना पूछ करके आप मुझसे मत पूछिए ये पूरे हिंदुस्तान के बहुजनों की एक दिलों की अबाज है और एक बूरे बहुजन समाज को उम्मीद है कि भाई बहुत जल्द ये नीला गमचा अपने गले में डाल करके दिली के लाल किले को पर तरंगा लहरातों नजार आईए आपको ये अब आपने पूछा कि बहन जी का क्या होगा बहन जी का आपने पूछा कि बहन जी का क्या होगा जिस समाज से चंसेकर भाई आते हैं ज सदियों सदियों तो हमारे महापुर्सों ने समाज को सीचने का काम किया है मैं देश की आजादी से पहले नहीं जाता हूं देश की आजादी कि जब देश आजाद हुआ तब से मैं बताता हूं समाज को सीचने का काम हमारे भाराज़तन बाबा साहब ने सबसे पहले किया उसक से लोग पिर शेर दिल चंद्रशेकर आजाज जी कर रहे हैं रही बात बGive जी की ने इस समाच को बहुत समय तक बहुत कुछ दिने का काम किया है हमारी आधरनी है मगर मैं इतना ही कहना चाहूँ जब कोई एक गाड़ी होती है और गाड़ी पुरानी हो जाती है तो उससे सपर जब नहीं हो पाता है तो क्या करते हैं नई गाड़ी खरीद के ले करके आते हैं जो एक पेड़ बन करके अब पूरे हिंदोस्तान के अंदर जिसकी ब्रांचिस फैल चुकी है और बहुत जल्द ये बहुत जल्द ये बहुत जल्द समाज उस पेड़ से छाया लेने का काम करेगा फ्रूर्स और फल लेने का काम करेगा तो बहुजन समाज एक दूबती हुई नाव है और आजास समाज पार्टी और भी मारती एक उबरता हुए जहाज का नाम है बस इतने ही कहना चाहूंगा समझदार लोग हैं लोग लोग समझधार है कि उन्हें जूबते हुई नौपर सबार होना है या उभरते हुए जहाज पर सबार होना है देखिए देखिए मैं आपको बताओं कि देखिए मैं आपको बताओं मुझे यह नहीं पता कि बहन जी B टीम है C टीम है या है या नहीं मुझे इस पर कोई नहीं क्योंकि यह उनी के लोग बता सकते हैं हमारे लिए वो आदर्णिये हैं मगर हा मैं यह कहूंगा कि यह बहुजन समाज अपने दिलों के अंदर दर्द ले करके घूम रहा है जिस तर समाज पार्टियों भीम आर्मी का जंडा और डंडा लेकरके इस चंद स्यक राजा जी के पीछे खड़े वो नजार आ रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे है कुछ न कहने से बसपा डूपती नाव भी नहीं कह सकते हैं और जहाज भी नहीं कह सकते हैं बसपा हमारी बहेंजी की चलाईवी पार्टी है जो कासिराम की पार्टी थी बहेंजी ने सीचा उसको सभारा यहां तक पहुचाया अब कुछ परिस्तियां हैं कमजोर भी हो गहीं दीदी हमारी तो नहीं आना चाहती मैदान में उन लोगों ने हम लोगों को पैदा कर दिया है जो हाग की आवाज और दली समाज की बहेंजी का आसिरवाद ही है यह हले समाजीक तार से सब के सामने आकर के दिल से भाई चंसेकर राजाज जी को समाजन समाजबादी पार्टी के हर एक नेता ने और अबेही समयतार से बहेंजी ने आशिरवाद दिया क्यूंकि उनहीं को मिशन को आगे ले जाने का काम हम लोग और हमारे चंसेकर भाई कर रहे हैं देखिए आप तो अंदूरीनी गड़ बंदन की कह रहा है हम तो बहन जी से आज एक एक कारे करता आपके चैनल के माद्दियम ते यागरे करते हैं कि समाज में सब के सामने आकर के गड़ बंदन कर लें हम लोगों को गले लगा अरे आजाद भी आपका बेटाय आपका भाई है कई ना कई तो हम बु Working के लिए आपने समय मांगा किनी का करणबश बहन जी नहीं बाइं पाई गा कि यहा ? एक बात द्यान रखीगा कि यहां मुद्दा बसपा और सपां का नहीं है यहां मुद्दा ऑन लितों का बहुजनों का मुद्दा है मैं पत्रकार महदे मैं पत्रकार महदे आपको बताओं कि मैं एक मिनट अभी आप सवाल करिएगा एक मिनट सुझेगा देखिए एक मिनट सुनिए पत्रकार महदे ये सवाल जो है वो इस बात का है कि बोट हमारा राज तुमारा नहीं च काम नहीं कर रहे हैं लोगों के लिए जौब देने का काम नहीं कर रहे हैं वो जो हैं वो मशीनिरी के लिए काम कर रहे हैं एक नया उन्होंने जौब निकाल रखी है वो बुल्डोजर पर था ठीक है वो इनसानों से ज्यादा मशीनों पर ध्यान दे रहे हैं जो सरकार सतर साल के अंदर दबे कुछले लोगों को दई तोप मुस्लिमों को पिछ्डों को घर देने का काम नहीं कर पाई жеह कि अधर।या बचा कर बनाया अपना आशयाना बनाया उथे उजारने का काम कर रही है और है पत्र कार्मोजे कोई नहीं जानता होगा एक घर बनाने के लिए एक बाप की एक भाई की एक जिंदगी गुजर जाती है मगर एक दर्दनाग सरकार एक दर्दनाग सरकार एक दर्दनाग सरकार आए सरकार योगी जी की उस मिहनत को उसके दर्द को उसके आस्याने को एक मिनट के अंदर अपने बिल्डोजर से रौंद देती है जा करके देखे मैं आपको बताओं मैं आपको बताओं आपने बॉली बुड में एक नाम सुना होगा अमरेश पूरी जी का उन्हें लोगों को अलग अलग तरीके से रिप्रिजेंड कि और लग अलग अन्हेel करेक्टर मैं कभी वह मुगै म्चा में जाते हैं इसी तरीके से हमारे प्रिजेश के नदर कुछ नेताइब बहुत बड़े बहुरूपी यह हैं उन्होंक्राय को भाईरूप है पर करके बहुत समय तक के लिए गुमरा कर दिया तो आने बाले समय के अंदर तुम्हारे जिन को और तुम्हारे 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 जीन कामीा और तुम्हारे जीन को और तुम्हारें की सर्काइए चंद 27 में सिर्फ अस्पा की सरकार एक बात आप मेरी नोट कर लिजिए 99 परसेंट भाई 27 के अंदर यूपी के सीम बने गए और इस सिफाक से एक जर्रे भर भी अगर कहीं कोई कमी रह गई तो सुनते रिकॉर्ड कर लिजिए मेरी बात रिकॉर्ड कर लिजिए और याद रख अधर आपको जय भीम और जय भीम और इंकलाब जिन्दाबाद के नारे लगा तो यह लोग कह रहें बहुजन बहुजन यहां पार्टी और संगठन के लोग नहों करके सबसे पहले हम बहुजन समाच के लोग लेकिन 21 सदी की आदाद आवाज एडवोकेट चंदर चेकर आदाद है था और रहेगा पाने चेकर फिराद आवाज एडरख के विरोध में कोई काम नहीं होने दिया जाएगा इस देस के अंदर भीम आर्मी का बच्टा बच्टा करांती करने के लिए त्यार है हम लोग जब तक पीचे नहीं हटेंगे जब तक सविधान विरोधी ताक्ते खतम नहीं हो जाएंगी तो ये तस्विर आप देखें इन तस्विरों को लेकर क्या पर्थकिलिया आप लोग अपनी पर्थकिलिया जरूर दीजिए बहुत बहुत धन्वाद शुक्रिया